आजकल पैन इंडिया फिल्म्स का जमाना है, हर कोई मल्टी स्टारर फिल्मों में इन्वेस्ट करके ऑडियंस का ध्यान अपनी तरफ खींचना चाहता है और अब इस रेस में एक नया नाम शामिल हो गया है, Ramayan. हम सब इसको सुन के, पढ़ के या फिर आंखों से टीवी पे देख के बड़े हुए हैं। बचपन का इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसमें राम, रावण, सीता माँ की कहानी से जिंदगी की सीख मिलती है। लेकिन जैसे जैसे हम सब बड़े हुए वो सब यादों में काफी पीछे छूट गया। बस इसीलिए bollywood आपका रिविजन करवाने की तैयारी कर रहा है। जी हाँ, Ramayan पे फिल्म बनने जा रही है, फिलहाल जिसकी स्टार कास्ट से थोड़ा बहुत पर्दा उठाया गया है। Hrithik Roshan बनने जा रहे हैं रावण, ब्राह्मणों में सबसे ज्ञानी लेकिन एक पाप और देनी पड़ी जिंदगी की कुर्बानी। Hrithik Roshan की सेकंड इनिंग्स नेगेटिव कैरेक्टर से भरी पड़ी है। अभी vikram vedha में विलन बना है, फिर सीधा रावण। बहुत सिनेमा लवर्स की चांदी है। और इनके सामने राम बन के धर्म का पाठ पढ़ाने की जिम्मेदारी दी गई है ranbir kapoor को, जिनका नाम लिखा हुआ पत्थर भी पानी पे तैर गया था। ऑलरेडी brahmastra में ranbir kapoor को एज शिवा प्रेजेंट किया जाएगा, उसके बाद Ramayan में राम। मतलब पूरे चांसेस हैं फ्यूचर में रणबीर को bollywood का फेस बनाया जाएगा। लेकिन इन दोनों से भी ज्यादा एक्साइटमेंट आपको ये सुनकर होगा कि फिल्म बना कौन रहा है। ऐसे प्रोजेक्ट्स में डायरेक्टर का रोल सबसे इंपॉर्टेंट होता है। दंगल और छिछोरे जैसी ऑडियंस को सेटिस्फेक्शन देने वाली फिल्म्स के डायरेक्टर नितेश तिवारी, जो एक्सपर्ट माने जाते हैं सिनेमा के पर्दे को असली दुनिया जैसा रियल बनाने में। और आपका मुंह फटा का फटा रह जाएगा ये सुनकर कि फिल्म का बजट 100, 200 या 300 करोड़ नहीं, ऑलमोस्ट 750 करोड़ होने वाला है, जिसमें से लगभग 150 करोड़ का खर्चा तो सिर्फ रणबीर और ऋतिक की फीस पे किया जाएगा। क्योंकि ये प्रोजेक्ट लंबा चलेगा इसलिए एक्टर्स को काफी टाइम भी खर्च करना पड़ेगा और बाकी फिल्मों से दूरी भी रखनी पड़ेगी। बाकी अच्छा खासा खर्चा किया जाएगा फिल्म के वीएफएक्स के ऊपर। देखो, Ramayan कोई नॉर्मल प्रोजेक्ट नहीं है, ग्राफिक्स बहुत जबरदस्त बनाने पड़ेंगे जो शायद आज तक इंडियन सिनेमा में ना बने हों। सिर्फ शक्तिमान में इतनी ताकत है जो इस फिल्म के बजट को बीट कर सके। सबसे महंगी इंडियन फिल्म हो सकती हैं ये दोनों। कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज ऐसी भी आ रही है कि फिल्म में सीता माता के कैरेक्टर के लिए दीपिका पादुकोण को अप्रोच किया गया है और उनकी तरफ से ग्रीन सिग्नल ऑलरेडी मिल चुका है। एक न्यूज ये भी आई थी कि पहले फिल्म में राम जी के कैरेक्टर के लिए तेलुगु स्टार महेश बाबू को सिलेक्ट किया गया था, लेकिन डेट्स की वजह से वो फिल्म से अलग हो गए। पर्सनली मेरा इंटरेस्ट सबसे ज्यादा ये जानने में रहेगा कि फिल्म में हनुमान जी के कैरेक्टर में किस एक्टर को कास्ट किया जाता है। फिलहाल फिल्म के मेकर्स अपनी लिस्ट बना रहे हैं। वैसे आप जानते ही होंगे इसी टॉपिक पे ऑलरेडी एक फिल्म अनाउंस हो चुकी है, वो भी कोई मामूली फिल्म नहीं, एक much awaited pan India film Adipurush. इस फिल्म में सुपरस्टार prabhas को एज श्रीराम कास्ट किया गया है और माता सीता के लिए kriti sanon, जबकि रावण वाले कैरेक्टर में saif ali khan नजर आने वाले हैं। उस फिल्म की शूटिंग अभी चल रही है और फिल्म 2023 के फर्स्ट क्वार्टर में थिएटर्स तक पहुंच सकती है और जैसी उम्मीद है बॉक्स ऑफिस पर कमाई के नए रिकॉर्ड्स बनने के पूरे चांसेस हैं। अब ये Ramayan वर्सेस adipurush वाला कंपटीशन बहुत दिलचस्प होने वाला है। दो बड़े प्रोजेक्ट्स और दोनों का थीम ऑलमोस्ट 99% सेम, सिर्फ स्टार कास्ट अलग है। कौन चलेगा कौन पिटेगा देखना बहुत इंटरेस्टिंग होगा। चलो फटाफट कमेंट मारो, ऋतिक वर्सेस रणबीर, आपको इस कास्टिंग में कितना दम लगा? क्या ओरिजिनल Ramayan के साथ bollywood जस्टिस कर पाएगा? और हाँ, सीता माता के कैरेक्टर में आप किसको देखना पसंद करोगे? प्लस हनुमान जी और लक्ष्मण, इन दोनों के रोल्स किस एक्टर को सबसे ज्यादा सूट करेंगे? बताओ बताओ। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.